आपको पता दुनिया में एक लौता ऐसा मुलक है यूएस जो अपनी एजुकेशन बेचता नहीं है आज पुरी दुनिया में एजुकेशन शिक्ष्या एक धंदा बन चुकी है अगर हम भारत में देखे तो हमें बहुत सारे कॉलेज उनिवेसिति यह ऐसे नजराते हैं जिनकी कोई वैल्यू भी नहीं है जहां पर पड़े हुए को ना तो कोई मानता देता है बट लोग फिर भी पड़ी जा रहे हैं ला तो पुरी दुनिया बीसे दो सारी सिक्षा कर रोबार कंulateAh पुराना समय होता था जब टक्षिछ्लाज उनिवेसिटी नलंदा थी बटने के लिए को ओंदो पड़ने के लिए को शिख्षा स्थान पे जाते थे आज पड़ाइना देखे यह चीज आरुबार बन चुकी है जितने भी एड इंग खॉलजिанд्व देख रहे हैं जितने ऑपन उनिवर्सिटीज यह सब Coast ид ​​ roz पझाब में है आपकी यूनिवरसिटाशिटी उड़िश सा एts disintegr me है अपकी यूनिवरसिटी शिंक्स में है अप आउन लाइन पढ़ रहे हैं सब को पता है क्या गोल माल चल रहा है जब हम देखते हैं कि दसवी फेल बारवी करिए जब ऐसे विग्यापन देखते हैं तो चीजों को समझ जाना चाहिए कि आज शिक्षा एक कारूबार हो चुकी है दुनिया के अंदर सिर्फ अमेरिका एक ऐसा मुलक है जिसने शिक्षा को अपना कारूबार नहीं बनाया यही एक कारण है कि अगर आज दुनिया की टॉप हंडर्ड युनिवर्सिटी निकाली जाए तो मैक्सिमम नाम अमरीका के युनिवर्सिटियों काता है अगर दुनिया के दस ऐसे टॉप के शिक्षा सस्थान निकाले जाए तो उसमें भी पांच या छे मेंसे अमेरिका के आते हैं दुनिया की पहले नंबर की कॉलेज युनिवर्सिटी कौन सी है शायद हार्वर्ड युनिवर्सिटी है दूसरे नंबर पे म.I.T. होगा तिसर जो आज दुनिया कर चुकी है आपको पता हार्वर्ड म.I.T. में पढ़ने के लिए पैसे नहीं लगते सिरफ आपको वहां पे सेलेक्शन लेनी होती है अगर आपका बच्चा छेवी सातवी आठवी में पढ़ रहा है तो आप चाहें तो आपको दुनिया की टॉप युनि पढ़ता है बच्चे को बच्चे को इंटाइंशिप करानी पढ़ती है और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जिनसे आप दुनिया की टॉप युनिवर्सिटी के अंदर दाखला ले सकते हो और अच्छे शिक्षा संस्थानों में पढ़ने के लिए कभी पैसे नहीं लिए बनता आपको पहले दिन पांच साल का वीजा दिया जाता है चाहिए आपकी पढ़ाइचे महीं में की हो अगर कुछ सीखना चाहते हैं जिन्दगी के अंदर नंबर वन रहना चाहते हैं तो नाम तो यूएस का ही आएगा अमरीका के अंदर बहुत सारे ऐसे कॉले युनिव अज पूरी दुनिया के अंदर पांच हजार से जाइदा कॉले युनिवेसिटी यां अमेरिका के अंदर है टो लालस नी देरह आपको कितने पैसे लगने नहीं लगने पैसे पहले बाद में ऐसा कुछ नहीं हो रहा आइलेट भी मिला आइलेट ऐसी कोई बात मीं कर रहा त हैं कि उनका बच्चा काम जाब हो कि आप चाहते हैं ना आपका इस मन्ट सांथ भने आप चाहते हैं आपके ideology आपके शेह की बात की जाए आप चर्चा में में रहें कि या फलात least भला का डाक्टर के बाप है इंसरह मिलिए गांपकर कर पानि का आपकी कॉंसलिंग की जाएगी आज के बाद हमारे किसी भी दफ्तर में आपको वीजा की बात कम होगी आप से कॉंसलिंग की बात जैदा होगी कि आपका बच्चा कौन सी पढ़ाई में कामयाब हो सकता है यह हमारे लिए आज से प्राउटी होगी आपके बच्चे को कौक्या सब्जेक्ट लेने चाहिए कौन से कॉलर्ज उनिवर्स्टी में जाना चाहिए जहां जाके वह कामजाब इंसान बन जाए किस चीज़ को हम लोग तबज्जो देंगे चाहते हैं आप क्या भी बच्चा कामजाब हो अच्छा डॉक्टर बने इंजीनियर बने सेंटिस्ट बने बहुत तरह की कॉर्स हैं बीस हजार तरह का करियर होता है एक बार मिलिए आके कोशिश करेंगे आपकी उमीदों पर करें उतरें बच्चा लायक होगा तो फ्री में सपनों को सकार करिए